साथियों, सोमना तो सदियों से सदा सीव की भूमी रही है और हमारे यहां सास्तुरों में कहा गया है शम करोति सह शंकरह अर्थात जो कल्यान को, जो सिद्धी को प्रदान करे वो शीव है यह शीव ही है, जो विनास मैं भी विकास का बीज अंकुरित करते हैं सम्हार मैं भी स्रजन को जन्म देते हैं इसलिए शीव अविनाशी है, शीव अव्यक्त है और शीव अनादी है और इसलिए तो शीव को अनादी योगी कहा गया है इसलिए शीव में हमारी आस्ता हमें समय की सिमाओं से परे, हमारे अस्त्वित्व का बोध कराती हैं, हमें समय की चुनोतियों से जूजने की शक्ति देती हैं। और सोमनात का ये मंदीर हमारे इस आत्मविश्वास का एक प्रेना स्थल है। साथियों, आज दुनिया में कोई भी व्यक्ति इस भव्य सम्रचना को देखता है, तुसे केवल एक मंदीरी नहीं दिखाई देता है। उसे एक ऐसा अस्तित्व दिखाई देता है, जो सैंकडों, हजारों, सालों से प्रेना देता रहा है। जो मानवता के मुल्यों की गोशना कर रहा है। एक ऐसा स्थल जिसे हजारों साल पहले हमारे रुश्यों ने प्रभास ख्षेत्र यानी प्रकास का ज्यान का ख्षेत्र बताया था। और जो आज भी पूरे विश्व के सामने ये आहवान कर रहा है कि सत्य को असत्य से हराया नहीं जा सकता। आस्था को आतंग से कुछला नहीं जा सकता। इस मंदीर को सैंकडों सालों के इतिहास में कितनी ही बार तोड़ा गया। यहां की मुर्तियों को खंडित किया गया। इसका अस्तित्व मिटाने की हर कोशिश की गए। लेकिन इसे जितनी भी बार गिराया गया वे उतनी ही बार उठखड़ा हुआ। इसलिए भगवान सोमनाथ मंदीर आज भारती नहीं पूरे विश्व के लिए एक विश्वास है और एक आश्वासन भी है। जो तोड़ने वाली शक्तियां है जो आतं के बल्बुते सामरज्य खड़ा करने वाली सोच है। वो किसी कालखन में कुछ समय के लिए भले हावी हो जाए लेकिन उसका स्तित्व कभी स्थाई नहीं होता। वो जादा दिनों तक मानवता को दवा कर नहीं रख सकती। ये बात जितनी तब सही थी जब कुछ आतताई सोमनात को गिरा रहे थे उतनी ही सही आज भी है जब विश्व ऐसी विचार धाराओं से आशंकित है।